आज का टॉपिक है विजुल परसेप्शन हमारी आँखें दुनिया के लिए खिड़कियों की तरह होती है हम कालीन पर लगे छोटे से दाख से लेकर आँकाश में दूर स्थित्तारों को देख सकते हैं स्टेडियम में हम फुटबॉल को ट्रेक करते हैं और रंगों के लाखों अलग-अलग वेरियेशन्स को देख सकते हैं लेकिन ये एग्जेक्ली कैसे काम करती है सबसे जरूरी चीज है लाइट जब ये आँखों में पहुँशती है तो रेजना पर पहुँशने से पहले लेंस और विट्रियस बॉडी से पास होती है यहां इसका वेभिन कामों में एक्सपर्ट लाखों छोटे फोटोरेसेप्टर सेल्स से सामना होता है उधारण के लिए तीन प्रकार की कोन सेल्स लाइट की डिफरेंट वेवलेंग्ट से रियक्ट करती है इसी कारण हम वेभिन रंगों को देख सकते हैं हलांकि ये करने के लिए कोन्स को परियाप्त लाइट के आवशक्ता होती है रात में किवल रॉड्स एक्टिव होती हैं वे हमें शेड्स और लाइट डार्क के कॉंट्रास्ट को समझने में मदद करती हैं जो हमें अंधेरे में एक लेंप पोस्ट से टकराने से बचाता है लेकिन सभी विल्लियां रात में ग्रे नजर आती हैं रॉड्स और कॉंज आने वाली लाइट की एनर्जी से रियक्ट करती हैं और इसे उस भाषा में ट्रांसलेट करती हैं जो हमारा दिमाग समझ सकता है इलेक्ट्रिक सिगनल्स इसके बाद कुछ और सेल्स इन सिगनल्स को प्रॉसेस करती हैं इन में से कुछ लाइट डार्क कॉंट्रास्ट को इंप्रूव करती हैं और बाकी इमेज को शार्प करने के लिए जमेदार होती हैं मिलियन्स, रॉड्स और कॉंज लगभग एक मिलियन नर्व सेल्स के बीच दिस्टिब्यूटिड होती हैं और उनमें से प्रतेक अलग तरह की इंफॉर्मेशन ट्रास्मिट करती है जिनमें बहुत सारे टास्क्स जैसे की शेप, कलर, मोशन, डारेक्शन आधी शामिल हैं नर्व सेल्स की बंडल्ट टेल आप्टिक नर्व बनाती है ये रेटिना को केबल से सीधे दिमाग से जोडने की तरहा है जिससे तुरंत सिग्नल प्रास्मिट होता है जो कई चीजों जैसे कार चलाने के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि हमारे पास दो आँखें हैं इसलिए हमारे पास दो आप्टिक नर्व भी हैं ये बाद में अपने रास्ते क्रॉस करती है और एक सबस्टेशन के माध्यम से सीधे हमारे दिमाग के विजुल कॉर्टेक्स तक पहुँचती है विजुल कॉर्टेक्स में दोनों आँखों से मिलने वाली इंफॉमेशन को प्रोसेस, फिल्टर, इंटरप्रेट और मौझूदा पैटरन से कंपेर किया जाता है और फिर एक कंप्लीट पिक्चर में रियसेंबल किया जाता है दिमाग के दूसरे भाग, एक्सपीरियन्स और एमोशन्स के साथ इन एलिमेंट्स को जोडते हैं कुछ भी मिसिंग हो तो उसे भर दिया जाता है ये जवाम दोर पर हमारे बेना जाने होता है हलांकि कुछ खास स्टिमलाई हमारे ध्यान को आकरशित करते हैं उधारन के लिए यदि हमें किसी भीड में एक परिचित चेहरा दिखाई देता है तो हम उसे और अधिर गोर से देखते हैं और कालीन पर लगे दाग को हम एग्नोर करते हैं तो वास्ताव में हम अपनी आखों से नहीं देखते हैं बलकि हम अपने दिमाग से देखते हैं और विज्वल परसेप्शन के माध्यम से हर इंसान एक यूनीक मेंटल पिक्चर मनाता है।